Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए PART 6 लेके आई हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पैराग्राफ नंबर 6 की explanation. कहियो लखन मुनि सीलु तुम्हारा, को नहीं जान विदित संसारा। माता पिथि उरिन भैनी के, गुर ऋणु रहा सोचु बड़ जी के। यहाँ पर ल-, अ, सी-, सीलू का अर्थ होता है विनम्र, को मतलब कौन, विदित संसारा मतलब पूरे संसार में, उरिन मतलब उधार, नीके का अर्थ होता है अच्छी तरह और गुरु ऋणु का अर्थ होता है गुरु के द्वारा गया उधार। अब यहाँ पर जो है लक्ष्मण जी परशुराम जी से कहते हैं, हे मुनि, आपके विनम्र को कौन नहीं जानता, वह पूरे संसार में प्रसिद्ध है। आपने अपने माता पिता का ऋण तो चुका ही दिया है और अब आप अपने गुरु का ऋण चुकाने की सोच रहे हैं। सो जनु हमरे ही माथे काड़ा, दिन चली गए ब्याज बुड़बाड़ा। अब आनी व्यवहरिया बोली, तुरंत देव में थैली खोली। यहाँ पर जो है अब काड़ा का अर्थ होता है सौंप देना या फिर रख देना, बड़ मतलब बहुत ज़्यादा, व्यवहारिया मतलब हिसाब किताब करने वाला। फिर यहाँ पर जो है लक्ष्मण जी कहते हैं, और अब आप ये, ये बात भी मेरे माथे डालना चाहते हैं, बहुत दिन बीत गए इसलिए उस ऋण में, अ, ब्याज बहुत बढ़ गया होगा। बेहतर है कि आप किसी हिसाब किताब करने वाले को बुला लीजिए, मैं आपका ऋण चुकाने के लिए तुरंत थैली खोल दूंगा। सुनी कटु बचन कुठार सुधारा, हाय हाय सब सभा पुकारा। भृंगु बर परसु देख-, अ, देखा बहु मोही, बिरप बिचारी बचौ नृपद्रोही। अब यहाँ पर जो है कटु का अर्थ होता है कड़वे, भृंगु बर का अर्थ होता है परशुराम और नृपद्रोही कहते हैं द्रोह करना। फिर लक्ष्मण के कड़वे, फिर क्या होता है कि लक्ष्मण के कड़वे वचन सुनकर परशुराम ने अपना फरसा उठाया और लक्ष्मण पर आघात करने को दौड़ पड़े। सा-, अ, सारी सभा हाय हाय पुकारने लगी। इस पर लक्ष्मण जी बोले, हे मुनिश्रेष्ठ, आप मुझे बार बार फरसा दिखा रहे हैं। हे क्षत्रिय राजाओं के शत्रु, मैं आपको ब्राह्मण समझकर बार बार बचा रहा हूँ। मिले न कभो सुभट रन गाड़े, द्विज देवता घर ही के बाड़े। अनुचित कही सबु लोगु पुकारे, रघुपति स-, सै नहीं लखनु निवारे। फिर यहाँ पर जो है, अ, कभू का अर्थ होता है कभी भी, द्विज देवता कहते हैं भ्रमण को और निवारे का अर्थ होता है मना करना। फिर लक्ष्मण कहते हैं, हे मुनि, लगता है आपको पहले कभी सचमुच के बलवान वीर नहीं मिले। हे भ-, अ, ए भ्र-, हे भ्रमण देवता, आप घर में ही बड़े हैं। ये सुनकर सभा में उपस्थित सभी लोग अनुचित है अनुचित है कहकर पुकारने लगे। तभी भगवान श्री राम ने इशारा कर लक्ष्मण को रोक दिया।
लखन उतर आहुति सरिस भृंगुबर कोपु किरसानु, बढ़त देखि जलसम बचन बोले रघुकुल भानु। यहाँ पर जो है भृंगुबर कोपु का अर्थ होता है परशुराम जी और किरसानु का अर्थ होता है उकसाना या बढ़ा देना, सम मतलब जैसे, रघुकुल भानु मतलब श्री राम जी। तो यहाँ पर लक्ष्मणों के उत्तरों ने परशुराम जी के क्रोध रूपी अग्नि में आहुति का काम किया, जिससे उनका क्रोध बहुत ज़्यादा बढ़ गया। जब श्री राम जी ने देखा कि परशुराम का क्रोध बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है, अग्नि को शांत करने के लिए जैसे पानी की आवश्यकता होती है, वैसे ही क्रोध रूपी अग्नि को शांत करने के लिए मीठे वचनों की आवश्यकता होती है। श्री राम ने भी सेम वही किया। श्री राम ने अपने मीठे वचनों से परशुराम का क्रोध शांत करने का प्रयास किया। तो यहाँ पर हमारा ये पैराग्राफ खत्म होता है एंड चैप्टर भी कंप्लीट हो जाता है यहाँ पर। तो आई होप आपको समझ आया हूँ एंड uh, मैंने सारे पार्ट्स अपलोड कर रखे हैं 1 to 6 and if you like the video then please share it and don't forget to subscribe my channel. Thanks for watching.